रहाम राम जी आप सबको आपका अपने चैनल पर स्वागत है आज हम आपको ये छोटा-छोटा डिजान बना के दिखाऊंगी आप इसको बच्चे के गार्डिकन में डालो लेडिस का डिकन में जैकेट में टोप में कई भी डालो सारी जग अच्छा लगे गए एक डिजान ये चैर सलाई का है और तीन फंदे का है जो पहली सलाई में बना था पहली सलाई से बना के दिखाऊंगे मापको पहले हमें सिद्धी साइड है ये सिद्धी सलाई है सारे फंदे हमें सिद्धी साइड से यमें उल्टे बनाएंगे साइड अमारी ये सिद्धी है फंदे उल्टे गुणा रहे हैं अगर आपको मेरा डिज्यान पसंद आए तो पलीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो गंटी का निसान है उसको दबा देना ताकि आग्गे आने वाड़ी नई नई वीडियो आपके पास पहुंच जाए और आपको पता चलेगा बैल दबाने से और जो तीन बैल आएंगे नमें उपर वाड़ी पे आल लिख्या हुआ है उसको दबाना जो भी नई वीडियो डालूंगी उसका आपको पता चलेगा आप वीडियो डालती है फोन पर मैसेज आएगा अब ये दुसरी सलाई है ये सलाई भी हम उल्टी बना लेंगे शारे फंदे स्तर उल्टी बना अतेंगे इस डिजान में सारी सलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे अब ये दो सलाई होगी अब आगी तीसरी सलाई सिधी सलाई देखो कितना चल लगेगा अब तीसरी चलाई में हम है ये फंदा मारा चलाई के लिए है अगर आपने एक फंदा और रखना है एक और रखलो अगर नहीं रखना है तो ना रखो वो आपकी मर्जी है एक फंदा ज्यादा उठड़े है यहाँ अब ये दूसरी चलाई है उल्टी यहाँ एक ज्यादा उठा रख्या है अब तीसरी चलाई में हम है पहले कोणे वाले को उल्टा बना लेंगे अगर आपने सलिप करना सलिप कर लो मां उल्टा बना रही हूं आके फिर तीन फंदे का डिजान बनाएंगे ऐसे करके तीन का एक बना लेंगे पहले यह थोड़ा हलंबा कर लेंगे तीन का यह जो फंदा फिर अभी निकाल लेंगे निए तीन फंदे ऐसे लपेट के एक फंदा और बना लिया दो फंदे होगे अब एक फंदा और फिर यहीं से निकाल लेंगे ऐसे यूँ करके फिर ये छोड़ दिया अब ये तीन फंदे के तीन फंदे बना दिये अब ये सिद्धी सलाई है तीसरी सलाई है आगे फिर हम तीन फंदे को इसी तरह फिर बनाएंगे पहले एक फंदा बना दिया फिर एक लपेट के बना लिया फिर एक बार फिर यहीं से ऐसे बना लिया तीन फंदे के तीन फंदे बना लिया फिर आगे फिर पहले एक फंदा बना लिया फिर एकल पेट के बना लिया फिर एक बार फिर ऐसे यह तीसरा फंदा फिर बना लिया तीन फंदे के तीन ही बना दिये फिर आगे फिर तीन फंदे का एक बना लेंगे फिर एकल पेट के बना लेंगे फिर एक बार फिर तीन का एक बना देंगे फिर एक फंदा बना दिया तीन का फिर एकल पेट के बना लिया फिर एक बार फिर तीन का एक बना देंगे तीन फंदे का एक बना लेंगे, फिर एक लपेट के बना लिया, फिर एक फंदा ओर ऐसे बना लिया पहले तीन का एक बना लिया, फिर लपेट के बना लिया, फिर एक फंदा ओर बना लिया अब ये तीसरी सलाई को हम पूरी सलाई को इस्त्र उतार देंगे सारे फंदे इस्त्र बनाएंगे फिर अग्य तीन का एक बना देंगे फिर एक लपेट के बना देंगे फिर एक बार फिर यहीं से बना देंगे अब ये कोणे वड़ा फंदा, दोनों कोणे पे एक एक फंदा रख्या, ये सिलाई के लिए रख्या है, अब आगी चोथी सलाई, उल्टी सलाई, अब चोथी सलाई भी हम सारे फंदे उल्टे बना आतेंगे, अब ये सारी जगा तिन तिन दिखाई दे रहे हैं, एक, दो, तीन, अग्ये फिर एक, दो, तीन, जितने फंदे थे अमारे इतने ही बनाई हमने, कोई फंदा कम ज्यादा ने हुआ, अब ये चोथी सलाई को पूरी को इस तरह उल्टे उतार लेंगे, अब ये च्यार सलाई उतार ही हैं, च्यारों सलाई उल्टे उतार ही हमने, अब ये एक डिजानों गया मारा, देख्वर जान कितना अच्छा लगे रहा, अगर आप इसको बोडर बनाना चाओ, बोडर भी बना सकते इसको, जैसे लेडिस का डिकन का बोडर बनाली, या बटन वाली काज़ वाली पक्टी बनाली, वो भी अच्छी लगेगी, अगर इसको दोरंका बनाना चाओ, दोरंका भी बना सकते हो, आग्गे एक वीडियोर बना के दिखाऊंगी दोरंकी, अब आग्गे फिरम पहली सलाई से फिर सुरू करेंगे,